डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्टैक टीवी विफाकी रानुमाओं के मुबासे के बाद कंसरवेटफ लिबरल से आगे निकल गए नई रिपोर्ट टॉरंटो में मशूर सीरियन होटल धम्कियों के बाद बन एंड्रियाशियर के सब्वेश सिस्टम के हवाले से वादे शिमाली डरहम रीजिन में घर में धमाके के बाद दो अफराद शदीद सख्मी अमरीका ने चीन के लिए वीजा पाबंदियों का ऐलान कर दिया तुर्की को धमकी देने वाले ट्रॉम्प ने उर्दगान को पार्टनर करार दे दिया जर्मनी में अमरीकी फजायक F-16 तयारा गिर कर तबा एट लाइस आपने चौनी खबरों की तफसील शौमिल करेंगे इस चौट ब्रेक के बाद झाला करा उडिए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian Government for 16 years. I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Are you tired of the same thing over and over again from the Liberals and Conservatives? They say anything to get elected. So how can you, as a voter, keep doing the same thing and expect different results? I'm Maxime Bernier. The People's Party of Canada will reduce immigration, lower your taxes, and fight political correctness. It's time for a change. On Election Day, try something new. Find out more at People'sPartyofCanada.ca कि क्यूबिक में ब्लॉक क्यूबिकों की बढ़ती हुई हमायत से कंजरवेटिव को इक्तिदार में लाया जा सकता है। पार्टी को तीन फीसद वोटर्स की हमायत हासल है। इस पोल के मताबक NDP और ग्रीन्स को 12 फीसद ब्लॉक क्यूबिकों को 6 फीसद की हमायत हासल थी। उस वक कहा गया था कि लिबरल्स 168 टूरीज, 123 फीसद NDP, 21 फीसद ब्लॉक, 15 फीसद और ग्रीन्स 4 फीसद सीटें हासल कर सकते हैं। टॉरंटो में एक सीरियन रेस्टरॉंट जिसने रवादारी और महाजरों के हम अहंगी के हवाले से दुनिया भर की शेह सुर्खियों में जगा बनाई। अब उसकी जानब से ऐलान किया गया है कि नफरतंगेस, पेगामात और मौत की धंकियों के बाद उसे मुस्तकल तोर पर बन कर दिया जाएगा मजीद जानेंगेस रिपोर्ट में। टॉरंटों में एक सिरियन रेस्टरॉंट जिसने रावादारी और महाजरों के हम अहंगी के हवाले से दुनिया भर की शेह सुर्खियों में जगा बनाई अब उसकी जानब से ऐलान किया गया है कि नफरतंगेस पेगामात और मौत की धंकियों के बाद उसे मुस्तकिल तोर पर बंद कर दिया जाएगा कोईन स्टरीट पर वाकिस सूफी ने अपने इस्टाग्राम अकाउंट पर उसे बंद करने का ऐलान किया पेगाम में कहा गया है कि हमने अपने अमले और उसकी हफाज़त को मद्दे नजर रखते हुए भारी दिल के साथ ये फैसला किया है हम अ अक्तूबर 2015 में अपने बच्चों आला जाला और आयाम के साथ कैनडा चले गए थे सूफी की शुरुआद 2017 में हुई थी और उसे शामी महाजरीन के कामयाव इंजमाम की मिसाल के तौर पर नियू यॉक टाइम्स में दिखाया गया था इस खांदान ने अपनी वेबसाइट पर लिखा हमें अपने शाम की सिकाफत मौसी की और घर से तैयार लजीज खानों से प्यार करने की वज़ज़ से सूफियों को खोलने की तरगीब मिली सूफी खांदान ने दूसा बयान जारी करते हुए कहा कि हम जानते हैं कि ये नफरत टॉरंटो के लोगों की अकासी नहीं करती है टॉरंटो के अवाम महबत करने वाले हैं हमने केमिनिटी के अंगिनत अरकान और तन्जीमों से सुना है कि जिन्हों ने शहर में अपना इतमाद बहाल किया है इस सलसले में कैनेडियन वजीर आजम जास्टिन टूडो ने टूइट करते हुए कहा कि नफरत अंगेज और तशद्ध की धंकियों कैनेडा में कोई जगा नहीं है टॉरंटो पुलिस की जानिब से कहा गया है कि दो अक्तूबर को मस्कूरा खांदान की जानिब से एक फोन कॉल मौसूल हुई थी जिसमें कहा गया था कि वो धंकियों के हवाले से रिपोर्ट दर्च करवाना चाहते हैं पुलिस का कहना है कि जब वो वहां पहुँचे तो वहां रेस्टरॉन में कोई भी नहीं था हम इस हवाले से रिपोर्ट बनाना चाते हैं ताहम जब तक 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 कुछ नहीं किया जा सकता खबर शामल करेंगे आपको बताएं कंसरवेटिव रहनुमा एंड्रियो शिर ने ट्रॉम्प इंतजामे के नुक्ता नज़र समेट पूरी दुनिया में बढ़ती हुई तहाफुस पसंदी को कैनड़ा और आलमी मैशित को दरपेश परिशान कुन अलामते पैदा करने के उर्दे इलजाम करार दिया है शियर ने जोर दे कर कहा है कि अगर वो वजीर आजम बन गए तो टैक्सों में कटोती करके जादा सर्मायकारी को फरुख देने और विफाकी किताबों में तावाजन पैदा करके किसी भी आलमी बहरान से नमटने में केनड़ा की मदद करेंग बहुत सारी परिशान कुन अलामते हैं जब भी आप देखते हैं कि दुनिया में तहाफुस पसंदी का एक सलसला चलता है जैसा कि हमने रियासत हाई मुत्तादा अमरीका और दूसरे ममालिक के साथ भी देखा है उसका आलमी तरकी पर हमेशा मन्फी असर पड़ता है प्रू यारियो लाइन और यॉंगे स्ट्रीट पर टॉरंटो सब्वे सिस्टम पर तौसी के लिए फ़ंड की फरहामी का भी वादा किया शेयर ने कहा कि वो सूबों के साथ मुनासिब कीमत और वक्त पर ट्रांजिट मन्सूबों पर काम करेंगे ताहम उन्हों ने इस हवाले से त हमाके के बाद दो अफराद शदीद जखमी हो गए धमाके की इतला मिलते ही रेस्क्यू अमले को जाए वखुआ पर रवाना किया गया पुलिस के मताबग धमाके के नतीजे में इमारत की खिड़किया तूट गई पुलिस ने बताया के धमाके के वक्त घर का मालिक और मरम्मत करने वाला शक्स गैस इन होने के बाद फरनेस का मौइना कर रहा था जो गुजश्टा हफ़ते नस किया गया था पुलिस ने बताया के जखमियों में एक की अमर पचास जबके दूसरे की बीस के करीब थी उन्ह के उन्हें अब्तदाई तोर पर खरीबी एस्पिताल ले जाया गया था दोनों को शदीद चोटे आई हैं पुलिस का कहना है के धमाके से घर को नुकसान पहुचा है जबकि उसकी वज़ा एक हफ़ते कबल नस किये जाने वाली भटी है वजारत मेहनत ओंटेरियो फायर मार करते हुए कहा है कि चीनी हुकूमत और कम्योनिस पार्टी के बाज होदेदारों पर वीजा पाबंदी लगाई गई है मजीद एहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में अमरीका ने चीन के लिए वीजा पाबंदियों का ऐलान कर दिया मीडिया रिपोर्ट के मुदाबक अमरीकी वजीर खारजों माईक पॉंप्यों ने समाजी राफ्टे की वेबसाइट टूटर पर अपने टूइट पे चीन के लिए वीजा पाबंदियों का ऐलान करते हुए कहा है कि चीनी हुकूमत और क्यमिनिस पार्टी के बास ओदेदारों पर वीजा पाबंदी लगाई गई है। दूसी तरफ अमरीका ने चीन में मुसल्मानों से बस सलूगी के इल्जाम पर चीन के 28 कंपनियों को ब्लैक लिस्ट कर दिया। अमरीका के इस एकदाम पर चीन ने शदीद तहाफूजात और रद्धे अमल का इजहार करते हुए उसे चीन के अंधरूनी मौमलात में मदाखलत और आलमी तालुकात के बनियादी उसूलों के खिलाफ फर्जी करार दिया है। अमरीकी महक्मे खजाना ने पीर को चीन की कंपनियों को ब्लैक लिस्ट करने का इस ऐलान के बाद ये कंपनिया विफाकी हुकूमत की मनजूरी के बगएर अमरीकी कंपनियों से मसनुआत की खरीदो फरोग्त नहीं कर सकेंगी। सेकेटरी खजाना विलबोर रोज ने कहा है कि अमरीका चीन में अकलियतों पर होने वाली बदसलूकी को ना तो बरदाश कर सकता है और ना उसे बरदाश करेगा। इतलात के मताबिक अमरीका ने जिन चीनी कंपनियों पर पावंदी आई की हैं उनमें निगरानी के आलाद बनाने वाली कंपनी, हैक विजन, मसनुई, जहानत की कंपनी, मैगवी, टेकनोलोजी और सेंस टाइम्स शामल हैं। अमरीकी सदर डॉलन ट्रम्प ने यूटरान लेते हुए शाम के मौमले पर तुर्की को मौशी तबाही की धमकी देने के बाद अब तुर्क सदर तयब अर्दगान को अमरीका के दोरे की दावदे डाली। सदर ट्रम्प ने ट्विट किया है कि तुर्क सदर 13 नवंबर को अमरीका बता और उनके महमान आएंगे। सदर ट्रम्प ने टुर्क में मजीद कहा कि लोग भूल जाते हैं कि तुर्की अमरीका का बड़ा तज़ारती साती है और अमरीका के एफ 35 पाइटर जेट के लिए स्टील का धाचा तयार करता है। उन्होंने याद दिला है कि तुर्की ने री बरिंसन को अच्छी सेहत के साथ कैट से रहा किया हाला कि सदा पूरी होने में अभी कई साल बाकी थे। जर्मनी के मगर्बी अलाके में अमरीकी फजायक F-16 तयारा गिर कर तबाह हो गया हाथसे में खुशकिसमती से पालेट महफूज रहा मजीद एहवाल इस रिपोर् पालेट बरवक जहास से निकलने में कामयाब रहा जिसके बाइस वो जिन्दा बच गया तर्जमान जर्मन एर फोर्स के मताबिक पालेट को रेस्क्यू के बाद जखमी हालत में अस्पिताल मुन्तिकल कर दिया गया जर्मन हुकाम ने इलाके के बड़े हिस्से को सील कर दिय जहां किसी को जाने की जासत नहीं दी जा रही गयर मुल्की खबरसाइदारी की रपोर्ट के मताबिक हादसे के वज़ा फिलहाल मालूम नहीं हो सकी और नहीं अमरीका की जानिब से कोई बयान जारी किया गया जर्मन एर फोर्स ने पालेट की शनाख भी जाहिर नहीं की इसके साथ ही टाग टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे टाग टीवी